ताजमहल पर लगातार सैलानियों की संख्या में कमी देखने को मिल रहा है। आपको बता दें, जिसकी वजह से वहाँ मौजूद व्यापारी पूरे दिन पर्यटकों का इंतजार करते हुए देखे जाते हैं।
ताजमहल पर लगातार सैलानियों की घटती संख्या पर्यटन व्यापारियों की परेशानी का कारण बनी हुई है। कोरोना काल से मंदी की मार झेल रहे पर्यटन व्यापारी अब जी ट्वेंटी की उम्मीद लगाए हुए बैठे हैं। आलम यह है कि जी ट्वेंटी को लेकर व्यापारियों ने अपने अपने शोरूम में स्टॉक भी भर लिया है।
ज़ीरो कुछ नहीं, ठप है चार पाँच दिन से तो समझ लीजिए। टेन परसेंट, फाइव परसेंट भी आप लगाओ तो एवरेज नहीं निकल सकता, इतना कम पर्यटक हो गया। हमें तो बस ये आस लगाए बैठे हुए हैं जी ट्वेंटी पे। जी ट्वेंटी की कॉन्फ्रेंस अगर हमारी कामयाब हो गई तो हो सकता है हमारे यहाँ कुछ पर्यटक आए और हमें कुछ फ़ायदा होए। मतलब पर्यटन विभाग को और पर्यटन व्यापार को फ़ायदा हो सकता है, उस उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं।
हालाँकि 25 दिसंबर से न्यू ईयर के दौरान ताजमहल सैलानियों से गुलजार दिखा। इस दौरान पर्यटन उद्योग से जुड़े व्यापारियों को कुछ राहत मिली और व्यापार में इजाफा देखा गया, लेकिन फिर से सैलानियों की ताज से दूरी व्यापारियों की परेशानी का कारण बनी हुई है। आलम है कि सुबह से शाम तक वहाँ मौजूद व्यापारी पर्यटकों की टकटकी लगाए बैठे रहते हैं।
बहुत ज़्यादा गिरा हुआ व्यापार है। ये एक हफ्ता ही नहीं बल्कि एक जनवरी से अब तक व्यापार की हालत बहुत ख़राब है, लेकिन जी ट्वेंटी की जो तैयारी चल रही हैं उससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं और लगता है कि दिन सब रहेंगे इस लाइन के, क्योंकि पिछले पंद्रह बीस दिन से तो बिल्कुल ही हालत बहुत ख़राब है। दूर दूर तक टूरिस्ट का आता पता नहीं है, उसकी वजह सर्दी भी हो सकती है और उम्मीद अब बहुत ज़्यादा है। जिस तरह से सरकार के द्वारा तैयारी की जा रही है, जिस तरह से सब कुछ माहौल बनाया जा रहा है, उससे लगता है कि बहुत ज़्यादा धंधे के आसार बनेंगे, बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी इस लाइन में।
पूरा टूरिस्ट लाइन का काम बहुत एकदम डाउन हुआ है। अब जी ट्वेंटी हो रहा है आगरा के अंदर, हम उम्मीद करते हैं जी ट्वेंटी के बाद अच्छा कुछ हो हम लोगों के लिए। इसका इंतजार कर रहे हैं जी ट्वेंटी जल्दी हो, उसके लिए अच्छा पूरा गवर्नमेंट ने काम भी अच्छा कराया हुआ है, सब जगह पेंट्स हो रहे हैं, सब जगह अच्छा रोड भी हो रहा है, सब रोड की सफाइयाँ हो रही हैं, अच्छा होगा जो इंतजार कर रहे हैं जी ट्वेंटी का बस हम लोग।
ताजमहल पर पर्यटकों की घटती संख्या की एक वजह कोरोना काल भी माना जा रहा है। ताजमहल पर विदेशी सैलानियों की कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट के चलते सैलानियों ने ताज से दूरी बना ली है। इसकी एक वजह विंटर कनेक्शन का खत्म होना भी बताया जा रहा है। हालाँकि जो भी हो, ताज से सैलानियों की घटती संख्या पर्यटन उद्योग से जुड़े व्यापारियों की चिंता की वजह बनना स्वाभाविक है। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।